प्रेंट्स आज हम बात करेंगे कि ऐसे बहुत से सक्यूलेंट्स प्लांट होते हैं जो कि हमारे हाँ की लोकल नर्सरी में बहुत आसानी से मिल जाते हैं रेट भी ज़्यादा उनके हाई नहीं होते हैं और उनकी देख भाल भी बहुत कम करनी पड़ती है क्योंकि अक्सर लेकिन वो कुछ समय बाद खराब हो जाते हैं तो आज के वीडियो में मैं कुछ ऐसे पौधों के बारे में बताऊंगी जो काफी पौधे हार्डी है तो मेरे साथ वीडियो में आप लोग बने रहेगा तो चलिए वीडियो की सुरवात करते हैं नमशकार दोस्तों मेरे और आउटडोर बहुत आसानी से ग्रो किया जा सकता है यह बेस्ट एयर प्यूरिफाई का भी काम करता है इसलिए इसको इंडोर प्लांट के रूप में लोग घर के अंदर लगाना काफी पसंद करते हैं नेक प्लांट को बहुत आसानी से लीफ के द्वारा और पौधे से निकलने वाले पफ के द्वारा उगाया जा सकता है लेकिन जो वेरिगेटेट प्लांट की लीफ होती है अगर उसको हम तोड़ कर ग्रो करते हैं तो उसमें वो कलर नहीं आता है जो वेरिगेटेट प्लांट को पफ द्वारा लगाने पर आता है इस लिस्ट में शामिल होने प्लांट को cactus समझ लेते हैं लेकिन ये cactus नहीं होता है ये succulent की category में ही रखा गया है इस पर फूल भी बहुत खूबसूरत तारे की तरीके से आते हैं जिस पर जेब्रा की तरीके से धारियां बनी होती हैं इस प्लांट को कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं और उसके लिए आपको मदर प्लांट की लीफ को लेकर अच्छे स्वाइल में लगाना होगा और बहुत जल्दी इसमें रूट निकल आती है ये पौधा सर्दी में भी बहुत आसानी से लग जाता है लिस्ट में हमारा जो तीसरा पौधा आता है वो मिनी जेट प्लांट के नाम से जाने जाने वाला पौधा है ये भी एक संकुलेंट्स प्लांट है और काफी हार्डी प्लांट है इसकी छोटी छोटी सी पत्या काफी खूबसूरत होती है और इस पौधे को बोंजाई काफी आसानी से बनाया जा सकता है यह पौधा काफी बुशी होता है और गर्मियों में अगर इस पौधे को 15 दिन भी पानी ना मिले तो यह आराम से चल जाता है बस इसकी पत्याँ थोड़ी सी डल सी हो जाती है लेकिन अगर जैसे ही इस पत्याँ फिर से एक्टिव हो जाती है इस लिस्ट में जो हमारा hardy succulents plant है वो imifolia है फ्रेंड्स ये South Africa से belong करता है और इस plant की भी दो variety आती है इसकी जो पहली वाली green variety होती है वो nursery में ठीक rate में मिल जाती है लेकिन जो इसकी variegated variety आती है वो काफी costly होती है लेकिन जो इसकी green वाली variety होती है वो काफी hardy होती है और वो सर्दी गर्मी में आसानी से घर में लग जाती है इसको पत्यों से और इसके जो पौदे से puff निकलते हैं दोनों से ही इस पौदे को आरांग से तयार किया जा सकता है आस्ट में हर घर में ही पाया जाने वाला succulence plant aloe vera है ये भी काफी अच्छा एक succulence plant है और काफी सस्ते में और काफी आसानी से grow होने वाला plant है aloe vera का पौदा भी एक hardy पौदा है और इस पर भी मौसम का कोई असर नहीं होता है इस पर जो पत्ते आते हैं वो या तो बिना तने के होते हैं या फिर जो आते हैं उनके तने बहुत छोटे होते हैं इनके किनारों पर नुकीले से दात नुमा आकार के शेप होते हैं जो की देखने में काफी कटीले से लगते हैं इस पौदे को direct धूप में नहीं रखा जाता है अगर इसको direct धूप में रखते हैं तो इसकी पत्या पीली पड़ जाती है इस पौदे को cutting से और puff के द्वारा लगाया जा सकता है ये थे ऐसे पाँच hardy succulence plant जिनकों की बहुत आसानी से किसी के घर से या कहीं से पत्ती लाकर आराम से इनको घर में लगाया जा सकता है और इनसे नए पौदे तयार करे जा सकते हैं खासकर ये पौदे उन लोगों के लिए काफी useful हैं जिनोंने अभी अभी gardening स्टार्ट करी है तो कैसा लगा आज का वीडियो उम्मीद करती हूँ कि friends आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा